तो आज की इस video में फिर से एक बार बात करते हैं थोड़ा सा background verification के बारे में कि अगर किसी Company का किसी vendor के थ्रू background verification हो रहा है, क्या ये जानना पॉसिबल है कि कौन सी Company या कौन सा vendor मेरा background verification कंप्लीट कर रहा है? क्या हम उनके टच में जा सकते हैं, क्या उनसे connect हो सकते हैं, क्या उनसे कॉल पे बात हो सकती है? तो वो सारी चीज़ें आज डिस्कस करेंगे। अगर आप ये जानना चाहते हो तो video को लास्ट तक का जरूर देखते रहना। तो ज़्यादा टाइम न लेते video को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं आपका अपना IT engineer YouTube channel. तो दोस्तों पहले मैं बता दूं शॉर्ट में, आप उनके साथ connect हो सकते हो, आप उनको कॉल कर सकते हो, आप मेल भी उनको कर सकते हो। इवन मैं अगर यहाँ पे बात करूँ तो कंपनीज जो background verification करा रही होती हैं, जैसे आई वेरीफाई है या मतलब बहुत सारी हैं, पाँच छः कंपनीज जो मतलब एक बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल ब्रांड्स पे डील करती हैं, तो वो बहुत सारी। एक्चुअली मैंने इस पर video एक बनाया हुआ है टॉप फाइव और top six background verification company. तो मैं बता दूं कि आप नहीं भी अगर कांटेक्ट करते हो उनसे, तो जब background verification प्रोसेस चल रहा होता है तो बेसिकली आपको खुद मेल आता है, आपके पास खुद कॉल आता है कि आपका जो background verification है वो कितना इनिशिएट हो गया है या कितने परसेंट तक पहुंच गया है, कितना अभी पेंडिंग है। अगर फॉर एग्जांपल आपके पास मेल आ गया या कॉल आ गया, तो ये अब आगे का प्रोसेस है, आप उनके साथ कैसे डील करते हो, कैसे बात करते हो। फॉर एग्जांपल अगर कुछ भी आपका फेक पाएगा, कुछ भी अगर और भी प्रॉब्लम होती है, तो ये फिर आपको एक बार उनसे बात करनी पड़ेगी कि मेरा ये प्रॉब्लम है। फॉर एग्जांपल अगर आपका एड्रेस चेंज हो गया है, आपका पहले एड्रेस कुछ और था और रिसेंटली चार पाँच दिन में एड्रेस कुछ और हो गया, तो आप उनसे बात कर सकते हो, उनको बता सकते हो कि मेरा प्रीवियस एड्रेस ये था और मेरा नेक्स्ट एड्रेस ये हो गया। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप कुछ फेक या कुछ भी करते हो तो वो फिर आपको उस हिसाब से डील करनी पड़ेगी कि उनसे कैसे बात करनी है कि वो सारी चीज़ें शॉर्ट लिस्टेड हो जाएं। बेसिकली ऐसा बहुत कम होता है कि जो कंपनीज़ के vendor होते हैं वो इन सब चीज़ों के लिए एग्री हो जाएं, क्योंकि फॉर एग्जांपल किसी भी मल्टीनेशनल Company का यहाँ पे नाम ले लो, उनका तो टाई अप उस मल्टीनेशनल Company से है। आप अगर यहाँ पे दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार दे भी दे रहे हो तो उन्हें फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उसमें हज़ारों लाखों कैंडिडेट हैं जिनका वो background verification ऑलरेडी करवा रहे हैं, तो वहाँ से उनकी पहले बात तो करोड़ों की इनकम पहले से ही आ रही है, तो एक बंदे के लिए इतना बड़ा वो रिस्क नहीं उठाएंगे। लेकिन कई बार होता है कि जो पर्सनल होता ना कि अपने जो बंदे गांव में गए, घर में गए, तो बंदा एक ही जाता है, अब ऊपर लेवल तक बात नहीं वो पहुँचाए तो हो सकता है कि आपस में या पर्सनल लेवल पे काम हो जाते हैं। बेसिकली अगर पैसे फेंकोगे तो काम कुछ भी पॉसिबल हो जाते हैं, लेकिन डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से डील कर रहे हो, किस तरीके के बात कर रहे हो, वो सारी चीज़ें हैं। और थोड़ा सा इसमें एक डेंजर भी रहता है कि, कि कुछ फेक किया, पता चले उनकी नज़र में नहीं आया, उनको पता नहीं चला, आपने फ़ोन करके या मेल करके उनको पहले ही बता दिया कि मेरी ये चीज़ें फेक हैं, कैसा हो जाएगा, तो हो सकता है कि आप पहले से ही फंस जाओ। अगर वो क्लियर भी हो रहा होता है तो फिर शायद वहाँ पे हो सकता है ना क्लियर हो, तो वो सारी चीज़ें होती हैं। बेसिकली मैं यहाँ पे यही बोलना चाहूँगा कि बिल्कुल जी हाँ दोस्तों, connect हो सकते हो, मेल भी कर सकते हो, कॉल भी कर सकते हो, इवन आप पता भी कर सकते हो कि कौन सी Company background verification आपका कर रही है। बस थोड़ा सा उस पर रिसर्च करना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको गूगल पे जाना पड़ेगा कि इस Company का vendor कौन है background verification के लिए। क्योंकि मैं हर बार वही बात कहता हूँ कि अगर पैसा है तो लाइफ में सब कुछ पॉसिबल है, सारी चीज़ें हो जाती हैं अगर आप पैसा फेंकोगे, क्योंकि पैसे के दम पे सारे काम हो जाते हैं। अब बाकी आप समझदार हो, आप, आप खुद इतना माइंड लगा सकते हो कि कैसे चीज़ें डील होती हैं। तो बस यार दोस्तों आज की video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो video के नीचे ही रेड कलर का बटन दे रहा होगा, वहाँ पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद बेल आइकन को भी हिट कर लीजिए ताकि अगर मैं कोई नेक्स्ट video अपलोड करूँ तो वो मिस ना हो। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like, share and subscribe. Thank you so much for coming here. जय हिंद, जय भारत एंड बी सेफ।